टीवी क्वीन एक्ता कपूर आज अपना 46 वा बर्टे सेलिब्रेट कर रही है। एक्ता का जन्द 7 जून 1975 को हुआ। पिता का नाम एक्टर जतेंद्र और माता शोभा कपूर है। एक्ता ने टीवी से लेकर बॉलिवूर्ड तक खूब नाम कमाया है। एक्ता एक सफल डायरेक्टर, स्क्रिप्ट राइटर और प्रोड्यूसर है। एक्ता और उनकी मा शोभा बालाजी टेली फिल्म्स की पार्टर भी है। पिता जतेंद्र से आर्थिक मदद मिलने के बाद एक्ता ने शोज का निर्मान करना शुरू कर दिया। एक्ता ने 19 साल की उम्र में अपने करिय की शुरूआत कर दी थी। एक्ता ने कई स्टॉस को ब्रेक देकर उनकी जिंदगी बदली है। एकत 40 के करीब शोज बना चुकी है। जिनमें हम पाँच परोसन, कैप्टन हाउस, मानो या ना मानो, कण्यादान, घर एक मंदिर, क्योंकि सास भी कभी बहु थी, कहानी घर घर की कुसुम, कसौटी जिंदगी की पवित्र रिष्टा, बड़े अच्छे लगते हैं, कुमकुम भाग्य, गुमराह, अजीव दास् एक्ता भाई तुशार कपूर को लेकर भी कई फिल्में बना चुकी है, लेकिन तुशार से ज्यादा एक्ता ने बॉलिवुड में नाम कमाया है, एक्ता कपूर को अपनी सफलता के लिए भारतिय टेली विजन अकादमी पुरसकार, इंडियन टेली अवार्ज, कलाकार पु एक्ता अभी कुवारी है, एक बार इस बारे में बात करते हुए एक्ता ने कहा था पापा की एक शर्ट की वजह से मैंने अब तक शादी नहीं की, वरना मैं तो 22 साल की उम्र में ही शादी कर घर बसाना चाहती थी, एक्ता कपूर ने कहा था, जब मैं 17 साल की थी, तब मेरे पिता जतेंडर ने कहा था कि या तो शादी कर लो या फिर पार्टी करने की बजाए काम करो, जैसा की मैं चाहता हूँ, उन्होंने कहा वो मुझे पॉकेट मनी के अलावा और कुछ नहीं देंगे, इसलिए पैसा कमाने के लिए मैंने एकेड एजेंसी में काम करना शुरू क कर दिया था, एकता कपूर आगे कहा था, जो सिचुएशन थी, उसे देखकर मैं बहतर महसूस कर रही थी और सोचती थी कि मेरा जीवन ठीक ठाक ही रहेगा, 22 की उम्र में शादी करूंगी और जिंदगी के मजे लूंगी, लेकिन दुर्भाग्य से कहें या किसमत से हम जो स से बदल गए, एकता कपूर साल 2019 में सरोगेसी के जरिय मा बनी, एकता कपूर ने अपने पिता के नाम पर बेटा का नाम रवी कपूर रखा